हेलो फ्रेंड्स ग्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ही किया है तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिलकुल लभूलें तो चलिए दोस्तों आज किस व फिर आपको डायबेटीज है या फिर नहीं या फिर हम बोलें कि हाग है कि कोफ लक्षड होते हैं तो वह आपके सिरी में किस तरह से दिखाएब देतां है तो दोस्तों इसमें जो सबसे पहला लक्षण होता है यह होता है कि आपको अधिक प्यास लगना यदि आपको बहुत जादा प्यास लगती है बार बार प्यास लगती है तो यह diabetes का एक लक्षण होता है और यदि आपको इस तरह के लक्षन दिखाई देते हैं तो आप एक बार अपना blood sugar test जरूर करवा ले यह आपके लिए काफी बहतर होगा वैसे तो आप 30 साल से अधिकुम्र के हैं तो इस तरह के लोगों को एक बार अपना blood sugar test करवा ही लेना चाहिए और यह जो test होता है काफी सस्ता होता है बच्चों को बार बार तेज पेट दर्द होना उल्टियां होना अत्वा सांसों की गती में आसामानी रूप से तेजी जैसे लक्षन हो सकते हैं इसे diabetic keto acidosis कहते हैं तो दोस्तों बच्चों में इस तरह की दिलक्षन दिखाए देते तो उन्हें भी diabetes हो सकती है और बार के लक्षन भी कुछ इस तरह के होते हैं क्या हो अगर आप इलाज नहीं लेतो यह बिमारी बेहत धीमे धीमे अगले कुछ वरसों में सरीर के बिविन अंगों पर इस थाई रूप से दुस्प्रभाव डालती है इसका पता कुछ भी कुछ वरसों के बाद भी चलता है तब तक मरीज इस ब्रहम में रहता है कि बिना किसी इलाज के वह सामाने हो जाएगा इलाज ना हो तो हाई बलड प्रेशर कोरोनरी हार्ट डिसीज अटेक ये सारी जो समस्याएं होती है ये आपको हो सकती है तो दोस्तों यदि आपको भी इस तरह के लक्षन दिखाई देते हैं तो आप तुनन्त डॉक्टर से पास जाएं इसका इलाज लें और इससे आप पता लगा सकते हैं आपको डाइबेटीज है या नहीं तो दोस्तों यह थी छोटी ची जानकारी उमीद करती हूं आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल आइकन को भी दवाईए ताकि इसी तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सके